अब योग को लेकर बहुत सारे प्रश्न हैं, ठीक है। भले आज योग बहुत लोकप्रिय हो गया है और यूएन के आंकड़ों के अनुसार दो अरब लोग योग डेली करते हैं, ठीक है।
हम्म।
एक तो उसमें कृत्रिमता जो आपने कही, एक वो है कि कहीं बियर yoga हो रहा है, कहीं स्विमिंग yoga हो रहा है, क्योंकि एक तरह का जो 40 मिनट का क्यूरिकुलम भारत ने जिसका बनाया है, पूरी दुनिया में जब योग जाता है तो वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स की तरह नहीं जाता है, वो एक फैशन की तरह जाता है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
और अब तो वापस आ रहा है, रोचक ही है।
हाँ।
तो ये क्या ये क्या चीज है?
हाँ, जब आप वापस आने की बात करते हैं तो हमको एक किस्सा याद आ जाता है।
जी।
तो हमारे एक बड़े प्रिय शिष्य थे, वो यूएस से आए और बात है कम से कम नहीं तो 2008 या 7 या उस 2005 की बात है।
हम्म। जी। जी। अच्छा।
तो वो एक डब्बा लेके आए और बड़ा मॉडर्नली पैक्ड और उस पर लिखा है एनर्जी फूड हंड्रेड डॉलर्स, उस वक्त hundred dollars.
जी।
My guru this is for you. हमने कहा वाह भाई एनर्जी फूड है और ऐसे अच्छा सा पैक्ड है, हंड्रेड डॉलर कुछ होगा। हम घर आए, खोला तो निकला दलिया। तो वो दलिया <laughs> जो हमारी नुक्कड़ की दुकान पे दस रुपए का मिल रहा था, वो यूएस जाता है एक मॉडर्न डब्बे में पैक होकर के, जब हंड्रेड डॉलर्स में आता है तो हमारी एक्सेप्टेंस उसके प्रति बढ़ जाती है, which is unfortunate. Why? Because of our colonial background, है ना।
हम्म।
हम लोगों ने वो एक बहुत बड़ा संघर्ष का बहुत लंबा समय देखा है, तो वो कहीं ना कहीं हमारी जड़ों में है।
जी।
तो जब हम बियर yoga, न्यूड yoga की बात करते हैं तो मुझे तो यही लगता है कि जो योग के अनुरूप ही चीज़ नहीं है, यानी जो योग के विरोधाभास में चीज़ है, यानी योग को सिर्फ कसरत समझ लेना, ये सबसे बड़ी मूर्खता है।
हम्म हम्म।
अगर हम आठ अंगों की भी बात करें तो यम, नियम, आसन, प्राणायाम, तो अगर यम में भी ले लें अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह, यानी अगर व्यक्ति योग को पूर्णता में जीता है तो वो इन छोटे-छोटे खंडों में नहीं बटेगा।
हाँ, आसन। हम्म हम्म।
लेकिन इतना कहने पर भी ये कहूंगी कि आरंभ तो कहीं से होगा, है ना। जब हम छोटी चीज को जानते हैं ना, तब फिर हम बड़ी चीज को जाने, जानने की चाह रखते हैं।
हम्म।
जैसे छोटा बच्चा है, उसको आप एकदम से सारी नॉलेज नहीं दे सकते, छोटा सा उसको अच्छा लगा फिर वो आगे की ओर बढ़ेगा। अब ये निर्भर करता है जो पहला वो उसका इंट्रोडक्शन है वो उसको और जिज्ञासा उसके अंदर जागृत करता है।
जी। हम्म हम्म।
जैसे आपको एक उदाहरण दूं, हम जब, अम, ये बात रही होगी अगेन 2004 की बात है, तो एक, अ, हमारे पास विदेशी छात्र बहुत आया करते थे, तो देश का नाम नहीं लूँगी, वहाँ के प्राइम मिनिस्टर आए, तो उनकी पत्नी जो है बाहर ग्रीन एरिया में बैठ गई, मतलब योग हॉल के अंदर नहीं आई।
हम्म। जी। हम्म।
उन्होंने पूरा योग किया अभ्यास, तो हमने पूछा why your wife is not coming, तो उन्होंने कहा she is scared of yoga, she is scared of yoga.
hmm.
So why someone will be scared of yoga?
तो उन्होंने बताया कि वो किसी और देश में कोई हॉट योगा वो कर रही थी और एक कमरे का टेम्परेचर चेंज करके, गर्मी करके उन्हें कराया गया। She was a heart patient and she literally had a heart attack. तो अब उनकी जो अब ये क्या है, जब हमारा कोई सत्र खत्म होता है ना भव्य जी, हम एक बात कहते हैं कि जो भी आपको अच्छा लगा वो मेरी योग संस्कृति का है, और अगर कोई मेरी त्रुटि हुई हो तो वो मेरी निजी त्रुटि है, मेरी विद्या की त्रुटि नहीं है।
जी।
तो ऐसी चीज़ों से कहीं ना कहीं योग की संस्कृति जो है वो भ्रष्ट होती है। उससे सारे योग शिक्षकों को परहेज करना चाहिए। इसीलिए बता के करें कि ये कॉन्टेम्प्रेरी है, ये ट्रेडिशनल है, this is what it is exactly. तो वो दे करके अगर हम आगे बांटेंगे तो योग भी फलीभूत होगा।
हम्म।
और जैसा मैंने कहा, योग हमारी संस्कृति है, उसका संरक्षण संवर्धन सिर्फ योगियों की जिम्मेदारी नहीं है, प्रत्येक भारतीय की नैतिक जिम्मेदारी है कि उसका संरक्षण हो।
बहुत सारे विषय हैं, लेकिन पहले मैं आपके जीवन पे आऊंगा, क्योंकि पिता का योगदान हम समझ रहे हैं, माता का योगदान, और मैंने एक इंटरव्यू देखा था जिसमें पति का योगदान की आप बात करी हैं, तो ये क्या है?
हम्म, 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 हाँ, हाँ।
माता का क्या योगदान रहा, पति का क्या योगदान?
देखिए, कोई भी व्यक्ति हमको दिखता है कि ये कुछ है, लेकिन कोई भी व्यक्ति अकेला कुछ भी नहीं हो सकता।
हम्म, हम्म,
इसलिए एक जब हम गृहस्थ जीवन में होते हैं, एक कारण है ना कि आपकी संस्कृति में चार आश्रम बताए गए, चारों की मर्यादाएं बताई गई। तो जब आप गृहस्थ आश्रम में होते हैं तो माँ का तो सबसे बड़ा योगदान है। और हम तो उस संस्कृति से हैं कि प्रातः काल उठी के रघुनाथा, मात पिता गुरु ना वही माता। तुलसीदास जी कह सकते थे कि गुरु पिता माता या गुरु माता पिता या पिता माता गुरु, किसको पहला स्थान दिया?
जी।
माँ को। तो माँ वो है जो हमारे भीतर संस्कारों का बीजारोपण करती है। तो जब मुझसे कोई पूछता है when did you start your yoga training, तो हम कहते हैं when I was in the womb of my mother, क्योंकि हमें संस्कारों में मिला।
राइट। या
तो माँ का तो जो, जो भी कुछ हम होते हैं वो माँ से प्राप्त संस्कारों से ही होते हैं। और विवाह उपरांत एक बहुत बड़ा योगदान हमारे जीवन साथी का होता है। हमें ऐसा लगता है कि पति मतलब हस्बैंड, हंसता हुआ बैंड, पर ऐसा नहीं होता। पति का अर्थ होता है रक्षक, पाति इति पति। इसीलिए सेना का रक्षक सेनापति, आ, राष्ट्रपति, भले महिला है पत्नी नहीं, राष्ट्रपति।
हम्म, बिल्कुल।
तो पति मतलब जो हर प्रकार से आपकी रक्षा करे और वो सहयोग एक दूसरे का, जरूरी नहीं है कि पत्नी को ही पति का सहयोग चाहिए, पति भी किसी क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं, पत्नी का सहयोग, तो बहुत बड़ा योगदान परिवार का रहता है।
हम्म, जी। बिल्कुल।
और आगे अब तो हम आगे से कहेंगे कि आगे हमारी जो अगली हमारी संतति है उसका भी बहुत बड़ा योगदान है।
जी।
तो हम जब परिवार की बात करते हैं तो गृहस्थ धर्म की सबसे बड़ी सुंदरता ये है कि हम जिसे कहते हैं ना, हम साथ में भोग नहीं रहे, हम साथ में योग रहे हैं। ये शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, शरीर जो है वो भोगायतन नहीं, वो मोक्षायतन है।
हम्म।
जो लोग ये कहते हैं ना शरीर की जरूरत नहीं है, सिर्फ आत्मा सब कुछ है, तो आत्मा का बोध कराने वाला भी कौन है? शरीर।
चलिए।
ज्ञान को प्राप्त करने वाला भी कौन है? शरीर। तो शरीर की अवेयरनेस जरूरी है। फिर हम उसमें पंचकोश हैं, ये मेरी physical body, vital body, mental body, उनकी गहराइयों में उतरते हैं।
हम्म। तो अब पिता की एक विरासत थी, तो उन्होंने तय किया कि आप योगी बनेंगे या आपने तय किया?
हम्म। उन्होंने बिल्कुल तय नहीं किया, बिल्कुल नहीं तय किया।
अच्छा।
हम जिस संस्कृति से आते हैं, हमें बचपन में सिर्फ एक बात बताई गई थी, बेटा जो करना बेस्ट करना, बस, और जीवन में खुश रहना वो बहुत ज़रूरी है।
जी। हाँ। हम्म।
तो पढ़ाई में बहुत अच्छे थे, अपनी विधिवत शिक्षा हुई।
जी।
तो जब हमारी ट्वेल्थ हुई तो हमने डिसाइड किया कि हमें आगे कल्चर में ही पढ़ाई करनी है। हमारा रुझान भारतीय संस्कृति के प्रति था।
अच्छा।
फिर हमने शास्त्रीय नृत्य, संगीत, भारतीय संस्कृति, इसी पर हमारी विधिवत पढ़ाई हुई, योग, ये सब का मिश्रित पढ़ाई ही हमारी पढ़ाई थी।
हम्म हम्म। मिश्रण। जी।
फिर जब हम आ, आ, अब आपको आप पूछ ही रहे हैं तो कहानी बता देते हैं। तो I was a national scholarship holder in theatre, in classical dance. और थिएटर भी हमको लगता है सिर्फ अभिनय, अभिनय भी चार प्रकार का है, यानी आंगिक, वाचिक और सात्विक अभिनय।
जी। जी।
मतलब जब हम, यानी मैं कृष्ण हूं तो जब मैं कृष्णमय हो जाऊं, ना कि सिर्फ कृष्ण जैसा आहार्य आहार्य अभिनय की ड्रेस पहन लिया या बोल लिया या हस्तक से दिखा दिया, जब मैं कृष्णमय हो जाऊं, यानी जब दृष्टा और दृश्य एक हो जाए, तब अभिनय सचमुच में घटित होता है।
जी।
तो हमने सारी पढ़ाई करी। फिर उसके बाद हमें मीडिया से ऑफर आए थे, तो हम हमें उस वक्त का एक बहुत बड़ा प्रोडक्शन हाउस था, नाम तो नहीं लेंगे, तो उसमें लीड रोल का ऑफर आया।
हम्म। जी जी।
और भव्य जी उस वक्त बिल्कुल कौन कहता है इतिहास खुद को नहीं दोहराता। जब हमारे पिताजी मिस्टर इंडिया रहे, ten years only vegetarian mister India, तो उनको भी जो पहली शबाना आजमी की फिल्म आई थी उसमें उनको लीड रोल का ऑफर आया।
जी। जी। जी।
तब उन्होंने उनके साथ भी सेम वही घटित हुआ जो हमारे साथ घटित हुआ। हम सुबह उठे चार बजे, और नियम था चार बजे उठ के अपनी साधना अब भी करते हैं तब भी करते थे।
हम्म।
तो सुबह चार बजे बैठे तो अनुभव हुआ कि परमात्मा हमारी परीक्षा ले रहे हैं।
हम्म।
एक भटकाव दिया कि देखता हूँ हमारा बच्चा
हाँ, वो साधना में होता है।
अडिग है या हाँ।
हाँ।
तो हमें लगा कि नहीं, ये सिर्फ भटकाव की स्थिति और जो उद्देश्य लेकर के बचपन से चले हैं उसमें नहीं भटकना। फिर उसके बाद हमें as the youngest yogacharya introduce किया गया और आगे की कहानी सबको पता ही है।